तिथियों के जब संबंदों विकल पाते हैं तो अपने हाँ जो तीन तारीक को ही त्रोदशी सही है छे बज़ के छे मिनट से तीन तारीक को त्रोदशी सुरू हो जाएगी और दूसरे दिन मार्ट साथ बज़े के पहले पहले ही चार तारीक को शाथ बज़े के पहले पहले ही त्रोदशी खतम हो जाएगी और आपके कारिकरम साथ बज़े के पहले सुरू होते हैं कि बाद में तो चार तारीक को त्रोदशी बचेगी ही नहीं चत्रदसी लागों हो जाएगी साथ बजे के लगभग लगभग और जो तीन तारीक को है सुवे छे बच के छे मिनट से सुरू होगी त्रियोदसी पूरे दिन भर है पूरी रात भर है ऐसा मानना चाहिए और रात भर है दूसरे दिन सुवे तक भी थोड़ी दिन रहेगी इसलिए तीन तारीक को ही महावीर जैनती मानना चाहिए चार तारीक का जो भ्रम आया है उसका भी कोई ना कोई संकेत तो होता है उसका कारण है कि भगवान महावीर स्वामी का जन्म त्रियोदसी को लिए उत्रा फागुनी नक्षत्र में हुआ था और उत्रा फागुनी नक्षत्र इस वार चार तारीक को पड़ रहा है लेकिन तिथी नहीं है तो हमारे यहां नक्षत्र के अनुशार हम किसी भी तीथंकर की तिथी कारिक्रम नहीं मनाते हैं आभी नहीं सकते क्योंकि नक्षत्र आंगे पीछे होते उत्रा फार्गोनी नक्षत्र जो जिसमें भग्वान का जन्म हुआ था वो चवदय तारीक को है तो ऐसी स्थिती में अपन लोग जो हैं सभी सास्त्रों के अनुशार तिथी की अनुशार ही जैंती या निर्मान दिवस मनाते हैं नक्षत्र के अनुशार नहीं अन्यता कई वार दिवाली सिंग लग्ण में स्वाती नक्षत्र तो राज के बारा वजे पढ़ती है तो बारा वजे लाड़ू चड़ेगा क्या तो अपनको तिथी देख लेना चाहिए उद्या तिथी जो है वह तीन तारीको है शार भारत को तीन तारीको ही महावीर जैं इंतिका कारिकरम मनाना है